श्रीमद्भगवद्गीता अध्याय 1 श्लोक नंबर 12। तस्य सञ्जनस्य हर्षं कुरु वृद्धः पितामहः सिंहनादं विनिधोच्चैः शंखं दम्मो प्रतापवान। श्रीमद्भगवद्गीता में इसका हिंदी में रूपांतरण है। कुलगुरु पितामह तब नृपति मन मोद से भरने लगे, कर विकट गर्जन सिंह से निज शंख ध्वनि करने लगे। जब भीष्म पितामह ने दुर्योधन और गुरु द्रोणाचार्य के इस वार्तालाप को सुना, इस बात को सुना, तो वो दुर्योधन के मनोभाव को पहचान गए। कहीं ना कहीं उन्हें यह भान हो चुका था कि दुर्योधन को उसकी इन बातों पर विश्वास नहीं है कि वो इनके पक्ष में रहेंगे, अंतिम समय तक इसके पक्ष में खड़े रहेंगे। उसको उत्साह से भरने के लिए, उसके, उसको प्रेरणा देने के लिए उन्होंने अपना शंख उठाया और एक तेज गर्जन के साथ, बहुत ऊंची आवाज़ के साथ उसका गर्जन किया, सिंहनाद किया, यानी शेर की तरह दहाड़े, ताकि दुर्योधन का मनोभाव ये हो जाए कि प्रत्यक्ष हो रहा है, प्रत्यक्ष रूप से किसी भी स्थिति में, किसी भी दशा में वो इस युद्ध में दुर्योधन के साथ खड़े हैं। केवल अपने पुत्र की मनोदशा को, मनोभाव को पहचानते हुए उन्होंने ये वास्तविक मार्ग चुना, वास्तविक पग उठाया। लेकिन सत्यता ये थी कि भीष्म पितामह जानते थे कि इस युद्ध में इनकी जीत नहीं होगी, क्योंकि उन्हें इस बात का भान था कि जिस पक्ष में कृष्ण है जीत वही सुनिश्चित है। किंतु फिर भी वो दुर्योधन को ये शंखनाद करके इतना निश्चित कर लेना चाह रहे थे कि कोई भी स्थिति हो, कोई भी हालात रहे, युद्ध का कोई भी निर्णय रहे, अंतिम समय तक भीष्म पितामह अपने दायित्व से पीछे नहीं मुड़ेंगे और उसका पूर्णतः मार्गदर्शन करेंगे। एक वयोवृद्ध की मनोदशा और मनोस्थितियां ये थी कि वो ना चाहते हुए भी उस पक्ष में था जो अधर्म का पक्ष था। हरे कृष्णा।